नमस्कार नमस्कार प्यारे फौजी मित्रों। जीवन एक पाठशाला में आपका हार्दिक अभिनंदन, स्वागत। मैं हूँ कर्नल गिरीश चंद्र खंकरियाल। गप्पे मारते हैं थोड़ा सा, पुरानी गप्पे ना कभी कभी याद आती हैं, तो मैंने सोचा चलो आज गप मारता हूँ। <laughs> भाई उड़ी सेक्टर में थे पोस्टिंग, वो ऐसी जगह में पोस्टिंग थी जहाँ जो है ना बर्फ़ ही बर्फ़, बर्फ़ ही बर्फ़ रहती थी। एक दिन क्या हुआ कि मैं और मेरे जो सी एच एम थे, उनका नाम था सी एच एम भंवर सिंह राठौर। अब भंवर सिंह राठौर जो है, हम दोनों एक पोस्ट से दूसरी पोस्ट पे जा रहे थे। भंवर सिंह आगे आगे, मैं उनके पीछे पीछे, और हमारे साथ में दो चार और जो है ना <laughs> आगे पीछे भी थे। अब भंवर सिंह जो है, सवेरे जो बर्फ़ होती है ना, अरे बाप रे, वो वो कांच जैसे बर्फ़ होती है, और उसमें फिसल गए। और वो फिसले और मैंने उनको पकड़ लिया। <laughs> अब मैंने क्या पकड़ा, अब वो तो बहुत हैवी टाइप लोग, हैवी टाइप थे, और वो उनको मैंने पकड़ा और उन्होंने मेरे को भी खींच दिया, और हम कम से कम जो है ना तीस चालीस फीट नीचे चले गए। भाई चोट चाट तो लग रही थी, ठंडी का टाइम वैसे भी, बर्फ़ गिरी हुई, बर्फ़ अच्छा हुआ उस दिन बर्फ़ नहीं गिरी हुई थी, वो रात की बर्फ़ बहुत कड़क हो जाती है। चलो हमारे साथ में और दोस्त थे तो उनके साथ मिल मिला करके ऊपर आए, ऊपर आए, नीचे वाली पोस्ट पे जाना था हम लोगों को, वहाँ पोस्ट पे गए, पता चला कि ओहो आज तो <laughs> दोनों जो है गिर के आ गए हो, क्या बात है, टूट फूट के आए हो भाई। हमारे, हमारा स्पेशल जो है स्वागत किया गया वहाँ पे, जो है <laughs> खड्डे से ऊपर आए थे हम दोनों। <laughs> तो मतलब स्पेशल स्वागत मीन्स कि सी एच एम के लिए काली वाली चाय, मेरे लिए जो है अलग से मतलब चाय जो है ना, मैं वो काली वाली चाय नहीं पीता था। <laughs> मैं सी एच एम को पिलाओ खूब चाय, <laughs> भंवर सिंह को। <laughs> भाई वह उसके बाद में कुछ दिनों के बाद में जो है भंवर सिंह जो है पेंशन चले गए, पेंशन चले गए और करीब सात आठ महीने के बाद मेरी भी पोस्टिंग आ गई, मैं जैसलमेर आ गया। एक दिन क्या हुआ, ट्रेनिंग के लिए गए हुए थे हम लोग। अब ट्रेनिंग में एक गाड़ी हमारी गायब हो गई। अब राजस्थान में अब एक जो है ना, एक बार जिसने लीक गलत पकड़ ली ना, तो कहाँ चला गया बीस पच्चीस किलोमीटर तक तो पता ही नहीं चलेगा कि किधर को किधर को जाना है। <laughs> अगर कोई किसी ने गलती कर दी तो बस समझ लो कि वो गया काम से, अब दूसरे दिन ही मिलेगा।
दूसरे दिन सवेरे जो है मैं ढूँढने के लिए गया उनको, भाई कहाँ चले गए, एक पार्टी ही नहीं आई, कम्युनिकेशन नहीं हो रहा उनके साथ में। <laughs> वो जाते जाते उनका मतलब जो है वो कहीं खड्डे में गिर, मतलब एक सूखे कुएँ के अंदर जो है वो गाड़ी फंस गई। <laughs> थ्री टन होते थे उस टाइम, बस थ्री टन फंस गया, अब वो निकल ही नहीं रहा। करा करा उन्होंने बहुत भाँ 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 करते करते कराते वो जैसे भी था नहीं निकल पाया। तब वो हमारे लोग जो है भाई इधर उधर घूमे या कहाँ जाएं, अभी कैसे करें। तो उनको जो है कुछ लोग मिले वहाँ, भाई मीलों तक तो कोई मिलता ही नहीं है। बोला यार यहाँ कोई फौजी हैं? बोला हाँ जी फौजी हैं, यहाँ यहाँ रहते हैं फौजी लोग। वो बोला थोड़ा उनको बोले यार हमारी मदद करो, बोले लेके गए उनके घर पे। वहाँ से जो है लोग, वो जो कुछ लोग गांव के लोग अपना ट्रैक्टर, एक आधा ट्रैक्टर वगैरह कुछ और गाड़ियाँ ले लो करके कुछ फावड़े फोड़े ले करके उनकी गाड़ी उन्होंने निकाल दी वहाँ से। जब मैं उनको मिला, मैं उनको, मैंने उनकी गाड़ी ढूंढने के लिए गया, गाड़ी मिल गई मुझे, बंदा एक नहीं उसमें। मैं गाड़ी तो मिल गई लेकिन बंदे कहाँ गए। <laughs> तो फिर मैंने किसी को आगे पीछे चल करके थोड़ा सा पता किया, भाई यहाँ पे ये फौजी गाड़ी जो गई गिरी हुई या मतलब ये है तो इसके आदमी कहाँ गए? बोलो जी वो फलाने गांव में गए हुए हैं, वहाँ कल से वहीं हैं वो। <laughs> अच्छा, मैं बोला क्या बात है। गया मैं वहाँ भी, मैं गया वहाँ, देखते हैं वो आराम कर रहे हैं, चारपाई में लेटे हुए हैं सारे फौजी लोग। <laughs> क्या हुआ भाई, क्यों यहाँ क्या लेट, क्यों लेटे हुए हो? बोला साहब पेट्रोल खत, डीजल ख़त्म हो गया। <laughs> डीजल ख़त्म हो गया, गाड़ी जो है कुएं में गिर गई थी, अब जो है वहाँ से निकाल दी गाड़ी, तो ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन अब कम्युनिकेशन के कोई साधन नहीं है, जब कोई आएगा ढूंढेगा तब पता चलेगा। <laughs> मैं बोला भाई खाना कौन खिला रहा है तुम्हें, कल से खाना खाया कि नहीं खाया? बोला साहब यहाँ तो आप भगत हो रही है हमारी बड़ी। मैं कौन कर रहे हैं? बोला आपका कोई जान पहचान का है यहाँ पे। मैं बोला मेरा जान पहचान यहाँ कहाँ से आ गया? बोला अभी बुलाते हैं। गए वहाँ से देख रहा हूँ मैं बड़ी बड़ी मोछियों वाला, ओए मैं ओ साहब जी। मैं बोला भंवर सिंह कैसे हो, कहाँ हो भाई? अरे भरत मिलाप, आंखों में आंसू झर रहे हैं दोनों के, है ना। बोला याद है ना आपको, आप और मैं कितनी ज़ोर से गिरे थे, और एक बार तो आप जो है खड्डे में भी गिर गए थे ना, उस दिन हनुमान साहब ने बचाया था आपको। <laughs> हम सब ने बचाया था। <laughs> मैं बोला तो भाई बात सुनो, तुम बचाने वाले ही हो, हनुमान साहब ने मुझे बचाया। आपको तो मैंने खैर जो है बचाने की कोशिश की, लेकिन तो उसमें हम दोनों ही फंस गए थे, तो उसमें मैंने मैंने कुछ नहीं किया, बल्कि आपने जो है मेरे को फिर वहाँ से ऊपर खींचा था। और यहाँ भी जो है कल से आप इनकी आओ भगत करे जा रहे हो। <laughs> भाई क्या आओ भगत हुई हमारी वहाँ पे। इतना अच्छा लगता है जब कुरा कोई पुराना दोस्त फौजी मिलता है तो ऐसे लगता है जैसे राम जी को भरत और भरत जी को राम मिले हों। ऐसा और कहीं नहीं होता। इस देश में हज़ारों किस्म की नौकरियाँ हैं, लोग कहाँ कहाँ नौकरियाँ करते हैं, लेकिन फ़ौज के जैसे नौकरी कहीं नहीं होती। <laughs> इस ऐसे ही मैं एक और एक आधा उदाहरण और भी दूंगा, आप मेरे वीडियोस देखते रहना, ठीक है ना? अच्छा लगा आपको? Thank you.